बिसमिल्ला रहमान रहीम, असलाम अलेकूं, वेलकम टू इंटेले लॉजिक्स, इस लेक्षर में हम इंटरनेट से इमेज डाउनलोड करना सीखेंगे, इमेज डाउनलोड करने के लिए हम यहाँ पे थर्ड पार्टी लेबरेरी यूज़ करते हैं, पिकासो, पिकासो जो है स् एक्षिविटी में जो है यह कोड लेकेंगे, लेकिन इन सब से पहले हम क्या करते हैं, जो ले आउट है, वो पहले डिजाइन करते हैं, उसके बाद उसमें फंक्शनलिटी एड करते हैं, आते हैं, एक्षिविटी इनस्कॉर्मेंट एक्जेमेल फाइल में, और यहाँ पे में बटन प्लेस करता हूँ, विर्थ मैच पेरन्ट और हाइड रेप कॉंटेंट और इसको टेक्स्ट पास कर देते हैं, डाउनलोड का, और बटन के नीचे हम एक इमिज व्यू ले लेते हैं, विर्थ इसकी लेड से 200 डीपी एंड हाइड जो है, वो भी हम इसको 200 डीपी पास कर देते हैं, 200 डीपी और इस इमिज व्यू को एक तो मार्जन टॉप से मार्जन दे देते हैं, मार्जन फ्राम दे टॉप लेट से 20 डीपी एंड इसको हम सेंटर करते हैं, ग्रेविटी जो है इसकी सेंटर कर देते हैं, इमिज व्यू जो है वो सेंटर में कर देते हैं source fill इसका define नहीं करते यह हम program ID के लिपर करेंगे image button के click के उपर हम इसको image view को image download करेंगे और इस image view को assign करेंगे so button का on click property define करते हैं और यहां पर let's say मैं on click पर कहता हूँ download अब यह जो method है हम define करेंगे main activity.java के अंदर so यहां पर आते हैं और इसको अच्छा first of all यहां image view को ID भी देनी ज़रूरी है क्योंकि यह फिर हम programmatically access करेंगे let's say मैंने इसको IV image view का नाम दे दिया. अब download पे alt enter करें तो क्या हो जाएगा यह जो method है activity के अंदर create हो जाएगा main activity के अंदर यह method create हो जाएगा अब हम आते हैं और जो dependency है यह add करते हैं build.gradle file के अंदर. यहां से मैंने इसको copy किया gradle scripts build.gradle और module app में आपने क्या कर देना है यहां पर आपने वो line जो है वो paste कर देनी है यह line हमने paste कर दी है और project को sync कर देना है make sure कि इस time आप internet के साथ connect हो ताकि यह जो library है आपके project में download हो जाए so यह download हो रहा है या हो रही है I'm sorry हो रहा है या हो रही है मुझे का की में भी मसला आते हैं इसके लिए अपने mind नहीं करना आते हैं manifest में अब चुँके हम internet से image डाउनलोड करेंगे तो उसके लिए हमें एक permission भी चाहिए होगी और permission जो है हम add करेंगे android manifest.xml के अंदर आते हैं android manifest और यहां पर इस application tag से उपर हम लिखते हैं manifest के अंदर uses permission और नाम क्या है internet इसका मतलब यह है के हमारी application को जो है उसको internet permission की internet access करने की permission चाहिए होगी so internet की permission भी हमने add कर ली है और यहां पर हमने dependency भी add कर ली है अब जो दूसरी चीज़े वो url चाहिए के आप कौन सा image डाउनलोड करना चाहते हैं so यहां पर मैं अल्रडी एक image select कर चुका हूं लाला की और यह जो है basically हमारे पास यह url है so url मैंने copy किया अब आते हैं android studio में और download basically on click event है so यहां पर एक string variable बनाते हैं उसको url का नाम देते हैं और url मैंने यहां पर paste कर दिया है अब just one line of code से क्या हो जाएगा image download होगा लेकर फस्ट उससे पहले हमें image view जो है उसका reference चाहिए जो उसको मैंने iv का नाम दिया और यहां पर आई वी को करते हैं find view by id r.id.iv और alt enter करके इसको type cast कर दे image view के अंदर अब आते हैं दोबर download में और जो यहां पर हमारे पास यह जो line है picasso.with basically यह मैं यहां से copy करता हूँ copy and just इसको यहां पर paste कर देता हूँ अब picasso के लिए अब क्या करेंगे alt enter करेंगे तो picasso जो है import हो जाएगा context आप जिस class में हैं तो let's say मैंने यहां पर इसको this दे दिया url जो है already मैं यहां पर string variable define कर चुका हूँ तो इसको मैं simply url लिख देता हूँ और image view का नाम हमारे पास जो है that is iv हमें सिर्फ iv चाहिए यहां पर application हमारी complete हो गई है इसको launch करते हैं और देखते हैं कि image हमारे पास download होती है कि नहीं होती थोड़ा सा टाइम लेगी यह build होने में बाकि तमाम ingredients हमने पूरी किये है इसके just image download करना बागी है तो application हमारी जो है launch हो गई है अब यहां से मैं download बटन पर click करूंगा और जो image view है जो फिल हल नजर नहीं आ रहा है उसमें लाले की जो picture है वो डाउनलोड हो जाएगी लेट से यहां से download click करें और यह आप देख सकते हैं कि image जो है आपके पास download हो गई है अगर आप यह URL चेंज कर दें यहां से कोई और image select करें तो आपके पास वही image download हो जाएगी पिकासो के बारे में अगर आपने further पढ़ना है तो आप क्या करें यहां पे इसको google करें पिकासो इनकी site है और इसमें पिकासो से मतलिक आप बहुत सार information जो है देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं so next lecture lecture हम glide के बारे में पढ़ेंगे के glide के तुरू आप image किस तरह download कर सकते हैं question वगरा हो तो लाजमी mention करें शुक्रिया